दोस्तों नमस्कार और स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। आज बात करेंगे 12 जून को शुक्र का राशि परिवर्तन होने जा रहा है, तो आपकी राशि के लिए ये परिवर्तन कैसा रहेगा। दोस्तों, महान ग्रह शुक्र 12 जून की शाम छह बजकर उनतीस मिनट पर वृषभ राशि की यात्रा समाप्त करके mithun rashi में प्रवेश कर रहे हैं, जहां ये 7 जुलाई को प्रातः चार बजकर इकतीस मिनट तक गोचर करेंगे। उसके बाद कर्क राशि में चले जाएंगे। इनके राशि परिवर्तन का अन्य राशियों पर कैसा प्रभाव पड़ेगा, आइए इनके बारे में जानते हैं। बात करेंगे सबसे पहले मेष राशि वालों के लिए। तो मेष राशि के दोस्तों, आपकी राशि से तीसरे यानी पराक्रम भाव में गोचर करते हुए शुक्र बेहतरीन सफलता कारक रहने वाले हैं। ऊर्जा शक्ति में वृद्धि देखने को मिलेगी। सामाजिक पद प्रतिष्ठा इस दौरान आपकी बढ़ सकती है। सामान्य प्रयास करने पर भी अधिक सफलता प्राप्त करेंगे। अपनी रणनीतियों तथा योजनाओं को इस दौरान आपको गोपनीय रखते हुए कार्य करना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो ज़्यादा सफल रहने वाले हैं। विदेशी मित्रों से भी सहयोग की प्राप्ति होने वाली है। विद्यार्थी वर्ग विदेश में पढ़ाई करने के लिए जाने का प्रयास कर रहे हैं तो उस दृष्टि से भी यह शुक्र का गोचर आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है। इस गोचर के दौरान पारिवारिक माहौल भी बहुत बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं वृष राशि वालों के लिए। वृष राशि के दोस्तों, आपकी राशि से द्वितीय भाव यानी धन भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ठीक रहने वाला है। इस दौरान आप अपनी वाणी के कुशलता के बल पर कठिन हालात को भी नियंत्रित कर पाने में सक्षम रहेंगे, लेकिन इसके साथ साथ ही स्वास्थ्य संबंधी समस्या आपको देखने को मिल सकती है। आय के संसाधनों में वृद्धि होगी। जमीन का सौदा अगर करना चाह रहे हैं तो इस दौरान अनुबंध पर हस्ताक्षर करने से पहले नियम और शर्तों को गंभीरतापूर्वक जांच जरूर कर लें। इस अवधि में किसी को भी अधिक धन उधार के रूप में ना दें, अन्यथा वह धन समय पर वापस आपका नहीं लौटा पाएगा। इस समय कोर्ट कचहरी से संबंधित व्यर्थ विवादों से भी आप दूरी बना कर रहे हैं। अब बात करते हैं mithun rashi वालों के लिए। mithun rashi के दोस्तों, आपने मित्र की राशि पर गोचर करते हुए शुक्र हर तरह से लाभदायक ही रहने वाले हैं। स्वास्थ्य तो आपका बहुत ही उत्तम कहा जा सकता है, साथ ही सामाजिक पद प्रतिष्ठा भी बढ़ने वाली है। केंद्र अथवा राज्य सरकार के विभागों के प्रतीक्षित कार्य भी इस दौरान आपके संपन्न हो सकते हैं। विद्यार्थियों एवं प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए यह समय और भी ज़्यादा अनुकूल साबित होने वाला है। इस दौरान इसलिए परीक्षा से संबंधित आने वाली हर प्रकार की चुनौतियों से निपटने के लिए भी तैयार रहेंगे। परिणाम बहुत अच्छा आने वाला है। विदेशी कंपनियों में सर्विस अथवा नागरिकता के लिए किया गया प्रयास भी इस दौरान आपका सफल रहेगा। बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि के दोस्तों, आपकी राशि से बारहवें यानी व्यय भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव विलासितापूर्ण वस्तुओं तथा घूमने फिरने पर ज़्यादा धन खर्च करवा सकता है। इस दौरान आपके खर्चों में भी वृद्धि हो सकती है। साथ ही अपने ही लोग आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकते कर सकते हैं, इसलिए इस दौरान थोड़ी सी सावधानी जरूर बरतें। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामले भी बाहर ही सुलझा लेना आपके लिए समझदारी भरा काम होगा, नहीं तो आप मुश्किलों में भी फंस सकते हैं। खासकर इस दौरान किसी स्त्री का अपमान, उसे गाली देना या फिर उसके साथ ऐसा कुछ भी जो समाज और कानून के खिलाफ हो आपके लिए भारी पड़ सकता है। गुप्त शत्रुओं से भी बचते रहें, वो आपको नीचा दिखाने का एक भी अवसर नहीं छोड़ेंगे। समय बहुत सावधानीपूर्वक निर्णय लेने का है। स्वास्थ्य से संबंधित समस्या से भी सावधान रहना पड़ेगा। नए लोगों से मेल जोल इस दौरान आपका बढ़ सकता है। अब बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। तो सिंह राशि के दोस्तों, आपकी राशि से एकादश भाव यानी लाभ भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव कार्य व्यापार में उन्नति हो रही है और नई नई चुनौतियों से लड़ने की शक्ति भी प्रदान करेगा। साथ ही आय के संसाधन तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे और कोई बड़े से बड़ा कार्य भी इस दौरान आपका संपन्न हो सकता है। साथ ही अगर आप किसी नई चीज़ की खरीदारी कर रहे हैं तो उसकी अच्छे से देखभाल करने के बाद ही उसमें हस्ताक्षर करें, नहीं तो आपके साथ धोखा भी हो सकता है। ग्रह स्थितियाँ आपके लिए अनुकूल बनी रहेंगी, सामाजिक पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, नई जिम्मेदारियों का बखूबी निर्वहन करेंगे। प्रेम संबंधी मामलों में भी इस दौरान मजबूती आएगी। प्रतियोगी परीक्षाओं और छात्रों के लिए भी यह समय बेहद अनुकूल कहा जा सकता है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। तो कन्या राशि के दोस्तों, आपकी राशि से दसम भाव यानी कर्म भाव में गोचर करते हुए शुक्र आपके लिए मनोनुकूल पद प्रदान करेंगे। किसी भी चुनाव संबंधी क्षेत्र में किस्मत आजमाना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से भी समय अनुकूल बना हुआ है। जमीन जायदाद संबंधी मामले हल होंगे। मकान अथवा वाहन का क्रय करना चाहते हैं तो इस दौरान आप बिल्कुल कर सकते हैं। योग भी बन रहा है। केंद्र अथवा राज्य के सरकारों में जो भी आपके काम अभी तक पेंडिंग चल रहे थे उनमें अब बेहतर तेजी देखने को मिलेगी। साथ ही अगर किसी टेंडर का आवेदन इस दौरान आप करना चाह रहे हैं तो ऐसा आप कर सकते हैं, आपको सफलता प्राप्त होगी। नौकरी में स्थान परिवर्तन के लिए प्रयास करना है तो उस दृष्टि से भी ग्रह फल आपके अनुकूल रहने वाला है। विदेशी संबंधियों से इस दौरान सुखद समाचार प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि के दोस्तों, आपकी राशि से नवम भाव यानी भाग्य भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव आर्थिक मजबूती तो देगा ही, कार्यक्षेत्र का भी विस्तार होगा। स्वास्थ्य इस दौरान आपका बहुत ही उत्तम रहेगा। परिवार में मांगलिक कार्यक्रम का सुअवसर प्राप्त हो सकता है। वैवाहिक वार्ता सफल रहने वाली है। संतान के दायित्वों की इस दौरान पूर्ति होगी। खासकर इस दौरान आपके घर में नन्हे मेहमानों का आगमन भी हो सकता है। प्रतीक्षित कार्य का निपटारा होगा। वस्त्र आभूषणों पर अधिक खर्च कर सकते हैं। स्वादिष्ट व्यंजनों का भी इस समय आनंद लेंगे। विदेशी कंपनियों में नागरिकता के लिए अगर इस दौरान आप आवेदन करना चाहते हैं, प्रयास कर रहे हैं, तो आपको हर प्रकार से सफलता प्राप्त होगी। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि के दोस्तों, आपकी राशि से अष्टम यानी आयु भाव में गोचर करते हुए शुक्र वैवाहिक मामलों में विलंब करवा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में भी इस दौरान उथल पुथल होने की संभावना बन रही है। सरकारी विभागों के प्रतीक्षित कार्य जरूर संपन्न हो सकते हैं।
स्वास्थ्य के प्रति आप थोड़े से परेशान दिखाई दे सकते हैं। यात्रा देशाटन पर धन खूब खर्च कर सकते हैं। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, किसी सम्मान अथवा पुरस्कार की भी इस दौरान घोषणा हो सकती है। साथ ही आप अपने दृढ़ निश्चयी स्वभाव के चलते विषम हालात को भी आसानी से नियंत्रित कर पाने में सक्षम भी होंगे। लेकिन इस दौरान आपको सावधानी जरूर रखनी होगी, खासकर स्वास्थ्य के मामले में और आपके अपने जीवन साथी के मामले में। नए अनुबंध पर हस्ताक्षर करते समय भावनाओं से ऊपर उठकर निर्णय लेना आपके लिए अच्छा साबित होगा। अब बात करते हैं धनुराशि वालों के लिए। धनुराशि के दोस्तों, आपकी राशि से सप्तम यानी दाम्पत्य भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव हर तरह से लाभप्रद ही रहेगा। साझा व्यापार के लिए प्रयास कर रहे हैं तो अवसर अच्छा रहेगा। इस दौरान आप ऐसा कर सकते हैं। प्रतीक्षित कार्य संपन्न हो सकते हैं। विलासतापूर्ण वस्तुओं तथा घूमने फिरने पर इस दौरान धन व्यय हो सकता है। साथ ही कार्यक्षेत्र में षड्यंत्र का शिकार होने से बचें। विवादित मामले कोर्ट से बाहर ही सुलझा लेना आपके लिए हितकर होगा। जमीन जायदाद संबंधी सभी प्रकार की समस्याएं इस दौरान आपकी हल होती नजर आएंगी। मकान वाहन अगर खरीदना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से भी समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। षड्यंत्रकारी लोगों से इस दौरान सावधानी जरूर बरतें। अब बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि के दोस्तों, आपकी राशि से छठे यानी शत्रु भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव अप्रत्याशित उतार चढ़ाव का सामना करवाएगा। स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। विद्यार्थियों एवं प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों को परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए और ज़्यादा प्रयास करने होंगे। विदेशी कंपनियों में नागरिकता के लिए किया गया प्रयास या नौकरी के लिए किया गया प्रयास आपका सफल रहने वाला है। वैवाहिक वार्ता सफल होने में थोड़ा और समय लगेगा। संतान संबंधी चिंता आपको इस, इस दौरान परेशान कर सकती है। प्रेम संबंधी मामलों में भी थोड़ी सी उदासीनता रह सकती है। अब बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। तो कुंभ राशि के दोस्तों, आपकी राशि से पंचम यानी विद्या भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव हर तरह से आपके लिए लाभदायक साबित होगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में शुक्र अनुकूल स्थिति में है तो यह गोचर आपके लिए बहुत ही शानदार रहेगा। जो भी कार्य करेंगे उसी में आपको सफलता हासिल होने वाली है। शासन सत्ता का पूर्ण सहयोग मिलेगा। साथ ही इस समय आपके लिए समय बहुत उत्तम कहा जाएगा। प्रतियोगी छात्रों के लिए भी यह समय बहुत ही बेहतर साबित होने वाला है। इसके साथ ही मान सम्मान की वृद्धि होगी, नए लोगों से मेलजोल बढ़ेगा, परिवार में मांगलिक कार्यक्रम का सुअवसर मिल सकता है, सरकारी कार्यों में भी तेजी देखने को मिलेगी। इसके साथ ही अगर इस दौरान आप अपने प्रेम का इजहार करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं और अगर आप प्रेम विवाह करने की इच्छा रखते हैं तो भी आप ऐसा कर सकते हैं। यानी दोनों ही चीज़ें आपके लिए अनुकूल ही साबित होने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि के दोस्तों, आपकी राशि से चतुर्थ यानी सुख भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव कई तरह के सुखद और अप्रत्याशित परिणाम दिलाने वाला साबित होगा। काफी दिनों का प्रतीक्षित संकल्प आपका इस दौरान पूरा होगा। परिवार के वरिष्ठ सदस्यों से सहयोग प्राप्त होगा। मकान वाहन अगर खरीदना चाह रहे हैं उस दृष्टि से यह समय आपके लिए बेहतर कहा जा सकता है। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपके पक्ष में निर्णय आने के संकेत दिखाई दे रहे हैं। संतान संबंधी चिंता में थोड़ी कमी देखने को मिलेगी। समाज के संभ्रांत यानी बड़े लोगों से मेलजोल बढ़ेगा और उनसे मुलाकातों का परिणाम दूरगामी तथा लाभदायक साबित होने वाला है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में। जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।